दोस्तों नमस्कार, लीजिए आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेकर आ चुका हूं जिसका आपको इंतज़ार था। एनुअल एग्ज़ाम 2023-24 का ये आप लोगों का इंग्लिश सब्जेक्ट का पेपर, ये आपका संपूर्ण सॉल्यूशन सहित मैं आप लोगों को बताऊंगा। एक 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 क्वेश्चन के उत्तर में बताऊंगा। कक्षा नौवीं वाले स्टूडेंट्स, एमपी बोर्ड, सारे स्टूडेंट जुड़ जाइए जल्दी से जल्दी इस लाइव क्लास में, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट ये क्लास होने वाली है। और अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ अंग्रेजी कक्षा नौवीं का पूरा पेपर सॉल्यूशन सहित। ये देखिए, read the following passage carefully and answer the question given below. दोस्तों आप लोगों को ये जो पैसेज दी है ये मैं पढ़ के बता रहा हूँ और आंसर भी बताऊंगा। जल्दी से जल्दी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिएगा आप थोड़ा ऊपर की दो तीन लाइनें थोड़ा ध्यान रखना। ये पैसेज है, Bhola the farmer wanted to sow wheat in his field. He decided to ask his friends for help. First he went to Dinanath and asked him. ठीक है, माय डियर फ्रेंड, ये वाला। ठीक है, आपको अब मैं क्वेश्चन के आंसर बता दूं, डायरेक्ट आप देख लीजिएगा सारे क्वेश्चन आंसर। देखिए, who helped Bhola to sow the wheat, तो इसमें नोबडी। और हु वाज भोला, तो भोला अ फार्मर, वो क्या था, एक फार्मर था। ठीक है ना, ध्यान रखना आप सभी, वो फार्मर था। और इसके अलावा all his friends wanted to, तो ईट हलवा, वो वांटेड टू क्या क्या खाना चाहते थे, सारे उसके फ्रेंड क्या खाना चाहते थे, तो वो हलवा खाना चाहते थे। ठीक है ना, इस प्रकार से आपको इसमें बताना है। और Bhola did all the work alone, वो भोला जो है ना वो सारा काम क्या करना चाहता था, अकेला करना चाहता था। ठीक है ना, ये पैसेज मैंने पूरी पढ़ के और आंसर लगा लिए है आपके लिए पहले ही। Write the opposite of shout, तो शॉर्ट का मतलब यहाँ पर आपको अपोजिट बताना है, तो विस्पर आपका इसमें करेक्ट उत्तर हो जाता है। ठीक है ना, जिस जिस ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके सभी जितने भी पेपर है सारे के आईएमपी अपडेट हमारे इस चैनल पर मिलेगी। देखिए second question, read the following passage carefully and answer the question given below. A man who developed the habit of reading books is always happy because books are the source of enjoyment. देखिएगा बुक क्या है, सोर्स ऑफ एंजॉयमेंट है। ठीक है, अब मैं क्वेश्चन आंसर बता देता हूँ आप लोगों को। अ मैन हु डेवलप्ड वाला देख लेना आप सभी। ठीक है, इसमें किसके बारे में बताया, बुक्स के बारे में बताया है। ये हमें एंजॉयमेंट देती है, इंस्पिरेशन और इंस्ट्रक्शन देती है। और in the company of books nobody feels lonely. अगर मान लीजिए हमारे पास बुक है तो हमें किसी प्रकार का अकेलापन महसूस नहीं होता है। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन फर्स्ट क्या है इसमें, देखिए यहाँ पर Are the source of enjoyment, inspiration and instructions. तो बेटा इसमें आप लोगों को याद रखना है बुक्स आएगा, ठीक है। Books, books are the source of enjoyment, याद रखना जो बुक्स होती है ना ये एंजॉयमेंट का सोर्स है। तो पहले क्वेश्चन में आप लोगों को बुक्स बता देना है। इसके बाद में देखिएगा, इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों का, ये यहाँ पर रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the company of books nobody feels. देखो अगर बुक की कंपनी हमारे पास में है, मतलब कहने का फ्रेंडशिप, तो हम लोनली, हम अकेला महसूस नहीं करेंगे, ठीक है ना, अगर हम बुक को अपने साथ रखते हैं तो, ठीक है। लोग कंपनी के तौर पर फ्रेंड को साथ रखते हैं, हम बुक को साथ रखेंगे तो हमें अकेला महसूस नहीं होगा। Question number three, in the passage Ruskin's calls books king's treasures, the treasures is filled with, तो treasures is filled with knowledge. तो इसमें आप लोगों को क्या बताना है, नॉलेज बताना रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है। अगला देखिएगा, the plural form of company, company का प्लूरल क्या हो जाएगा, बहुवचन, कंपनीज हो जाएगा, ठीक है, याद रखना कंपनी का कंपनीज हो जाएगा, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिया गया है। और एक और बात मैं बता दूं आप लोगों को, यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है ना आप लोगों के हंड्रेड परसेंट सीधा जो आप लोगों की जो बुक है उस पर आधारित है, आपके सिलेबस पर आधारित है, तो सीधा सा आप उसे याद कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, in the comparative degree of important is, तो इम्पोर्टेंट की जो कंपैरेटिव डिग्री है वो मोर इम्पोर्टेंट हो जाएगी, मोर इम्पोर्टेंट आप लोगों को याद रखना है, आपका करेक्ट उत्तर मोर इम्पोर्टेंट हो जाएगा। इसके बाद में देखिएगा ये आ चुका है सेक्शन बी। सेक्शन बी में क्या करना है आप लोगों को, सेक्शन बी में आप लोगों को read the passage carefully, make notes and given title also. तो यहाँ tourism has emerged as the world's largest industry growing rapidly in the last two decades today. तो इसमें टाइटल मैं बता देता हूँ, इसमें टाइटल आप लोगों का हो जाएगा टूरिज्म, ठीक है, याद रखिएगा ये टाइटल आप लिख लीजिएगा टूरिज्म, ठीक है, ये टाइटल आप लोगों को देना रहेगा। और बाकी नोट्स तो आप बना ही दोगे, ठीक है ना, टाइटल आप टूरिज्म लिखेंगे। और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, you are Manish Sharma studying of class ninth government higher secondary school Khandwa, write an application to your principal for issue books from the book bank, ठीक है। तो बुक बैंक की एप्लीकेशन हमारे चैनल पर डली हुई है, देख लेना उसको। और इसके बाद में आप लोगों को मैं सेक्शन सी वाले जो आईएमपी क्वेश्चन है ना वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, इसको आप देख लेना पहले। Write a letter to your friend for inviting him on your birthday which is celebrated on 23 March 2024। और write an essay of any one following, wonder of science, my hobby, importance of games and sport, any great leader. अब यहाँ पर इसमें क्या करना है, ये जो चित्र है ना इसके माध्यम से आप लोगों को चित्र को देखना है, इसमें क्या बताया गया है, ऐसे करके 80 वर्ड में लिखना रहता है, ठीक है ना। अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आपका जो नेक्स्ट जो सेक्शन है जिसका आपको काफ़ी इंतजार रहता है, इसमें से आपके सारे क्वेश्चन बनते हैं ऐसे।
Fill in the blanks with correct words and rewrite sentence, मतलब कि आप लोगों को फिल करना था। Tree is cut by the farmer, by और विथ दिया था, बाय और विथ, इसमें से बाय आप लोगों को लिख देना था। ये लिखा है, पहले ही लिख दिया मैंने आप लोगों के लिए, ठीक है। बुक्स देखिए, boys boys are going the class, into the class, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या लिखना था, देखिएगा, boys boys are going to, are going into, ठीक है, इनटू द क्लास, ठीक है, ऐसे आप लिख सकते हो इसको। तो इसमें इनटू का यूज होगा। माई एवरेस्ट इज द, यहाँ पर आप लोगों को एक सेकेंड थोड़ा इसको मैं जूम करता हूँ ताकि ये सही से दिखाई दे। ये देखिएगा, ये माउंट एवरेस्ट है, ठीक है ना, एम टी लिख दिया है उसका, ठीक है। Mount Everest is the highest peak in the world, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर द का यूज करना है हमें, ठीक है। पर्वत का नाम है और हाईएस्ट है तो दी का यूज हम इसमें कर देंगे। तो Mount Everest is the highest peak in the world, ठीक। अगला देखो, he has been playing cricket morning, तो इसमें आप लोगों को सिंस लिखना है। क्या लिखना है? सिंस मॉर्निंग। किसका यूज होगा? सिंस का होगा। He has been playing cricket since morning, this is very correct answer. इसके बाद में नेक्स्ट आप देखिएगा, ये रहा आप लोगों का इसी में question, he can solve any problem, can और मे, कैन दिया है और मे दिया है, इसमें से हमें क्या यूज करना था? तो इसमें से आप लोगों को यूज करना था किसका? कैन का। तो कैसे बन जाता? He can, he can solve, कि वह कर सकता है, क्या कर सकता है? सॉल्व एनी प्रॉब्लम, वो किसी भी समस्या का समाधान कर सकता है, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोगों की समस्या का समाधान कर दिया, ये इंग्लिश का आपका पेपर जो है ये लाकर, ठीक है ना, I am P पेपर है ये आपका। इसके बाद में डू एस डायरेक्टेड आ चुके हैं, देख सकते हो आप यहाँ पर। डू एस डायरेक्टेड में आपको क्या करना है, सभी बिल्कुल ध्यान से करेंगे इसको, देखिएगा। Mohan wrote a letter, make interrogative, मतलब इसको प्रश्नवाचक में बनाना है, तो did Mohan write a letter, ठीक है, ऐसे बन जाता। और she speaks English, change into passive voice, इसमें आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना था। शी स्पीक्स इंग्लिश, इसमें English is spoken by her, ठीक है, ये पैसिव वॉइस हो जाएगा, English is spoken by her. Next देखिएगा, I have taken tea, past continuous, I was taking tea, इस प्रकार से ये कंटिन्यूअस में बनाया, I was, I was taking tea, ठीक है, इस प्रकार से आप लोगों को बता देना था। इसके बाद में he is very intelligent, he can solve any puzzle, use so that, तो इसमें आप लोगों को क्या लिखना है, he is so intelligent that he can solve any puzzle, बस खत्म, ऐसे ऐसे करना था आप लोगों को। और ये यहाँ पर लिखा he is so intelligent that he can solve any puzzle, इस प्रकार से। अगला देखिएगा, Rohan did his homework, make negative, देखो इसमें नेगेटिव बनाना था तो Rohan did not do his homework, ठीक है, डिड नॉट लगा देना था, ये आप लोगों को करेक्ट करना है इसी प्रकार से जैसा मैं बता रहा हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, सारे विषय की मोस्ट आईएमपी और बेस्ट अपडेट हमारे द्वारा आप लोगों को बताई जाएगी। देखिएगा, he will go to Bhopal, present simple में बनाएगा तो he goes to Bhopal, he goes to Bhopal, he goes to Bhopal, ये आप लोगों को करेक्ट उत्तर में बता देना है। He goes to Bhopal, he will go to Bhopal, वह भोपाल जाएगा। इसका प्रेजेंट में हम कैसे बना देंगे, ही गोज टू भोपाल, ठीक है, ऐसा। अब ये आ चुका है सेक्शन डी, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेक्शन डी के। Who is write the poem wind, wind किसने लिखी है, तो सुब्रमण्यम, सुब्रमान्य भारती, ठीक है, इस प्रकार से। और इसके बाद में अरविंदम इज अब्दुल कलाम्स फ्रेंड, ठीक है, अरविंदम कौन थे, अब्दुल कलाम जी के फ्रेंड थे। और अल्बर्ट आइंस्टाइन वाज बोर्न चौदह मार्च, फोर्टीन्थ ऑफ मार्च, ठीक है, किसका जन्म हुआ था, अल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म हुआ था, ठीक है ना। इसके बाद who found a real book, तो इसमें आप लोगों को टोमी बता देना है, Tommy will be correct answer, ठीक है। और अब ये आ चुका है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें क्या दिया है, read the following stanza carefully and answer the questions. इस स्टेंजा को the only the woman in the world who has scaled Mister Everest twice was born in a society. देखो यहाँ पर माउंट एवरेस्ट की बात की जा रही है, जिसने फतेह किया था उसकी बात है। Who has scaled Mount Everest twice, तो द वुमन जिसका नाम था संतोष, क्या था, संतोष था उसका नाम, ठीक है। इसके बाद हु वांटेड अ सन, तो हर मदर, ठीक है। What is opposite of bless, bless का कर्ज, ठीक है, सी यू आर एस ई ऐसा लिखना था। और what is the name of this chapter, तो रीच फॉर द टॉप, ठीक है। चैप्टर का नाम क्या था, रीच फॉर द टॉप, ये नाम था, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप इसका और कंप्लीट कर सकते हो। बिल्कुल सारे क्वेश्चनों के आंसर मैंने आप लोगों को बता दिए हैं इसमें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।